तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी गेम की एक बिल्कुल न्यू जेनरेशन गेम की जिसका नाम है हैमर किंग एक ऐसी गेम है जिसको हम काफी बार मॉल्स में केल चुके हैं एक ऐसी गेम जहाँ पर हैमर कर यूज किया जाता है और ज्यादा से ज्यादा points को achieve किया जाता है जो सबसे ज़्यादा highest score बनाएगा वो जीतेगा वो ही same game concept को win magic लेकर आया एक नए concept में एक ऐसी table game में मतलब बिल्कुल same setup बिल्कुल same rules बट कुछ अलग कुछ नए twist के साथ जिसमें आपको मिलेंगे कुछ missions जिसमें आपको भरनी पड़ेगी penalty और साती जात में उसको खेलना आपको एक finger से ये एक नए तरीके का concept है जो win magic इंडिया में लेकिया है ये बाहर के countries में काफी ज़्यादा famous हो चुका है ये बिल्कुल latest launch है अगर आपको ये प्रोड़ेक्ट बहुत जादा पसंद आता है तो आप इसे hamilis से खरीच सकते हैं अदर्वाइस हम शॉप का नाम description में दे देंगे अगर आप इसे offline खरीचना जाते हैं तो आप इसे offline भी खरीच सकते हैं तो finally product को unbox करने के बाद हमारे सामने इसे परीचेश परीचेश और साथ इसमने कुछ पैनल्टी काड्स इनके बारे में बात में बात करेंगे सबसे पहले ये देख लेते कि इसे on के से करना है यहां पर आपको बैटरी इंसेट करने हैं जो की नॉमल डबले बैटरीज है इसमें तीन डबले बैटरीज लगेंगी यहां से आपको ओन कर लेना है और आपको कुछ इस तरीकी की कमांड सुना ही देगी जिससे आपको एक पता चल जाएगा कि ओन हो गही है इस game कैसे काम करती है fi Six game में आपको एक year start का बडन दिया हूवा है जिसे आप प्रीशे कितना भी उसकर सकते और इक S.A.T के बयर कितार भी उसकर सकते यह ऐक ऐसा Ming intercept है जहां पर आपको हिट करना है कोशिश करना है कि आप इस तरीके से के बागिक करें और यह वो पैनल होगा जो आपका current score दिखाएगा इस game को खिलना बहुत ही simple है सबसे आपको एक basic तरीका बताते थे हैं जो कि एक normal तरीका है आपको क्या करना है आपको index finger रखनी है यहां और जो ring finger है उसे रखना है यहां और जो middle finger है वो इस hitting target को hit करेगी इस तरीके से कि इसका जो score है वो highest rate जैसे कि आपको एक normal तरीके से हम करके दिखाते हैं यह बगड़ा अब आप देख रहे हैं यह e1 लिखा है that means error 1 यह आपको बताएगा कि आपका first error है यह आपका first foul है इसके बाद आपको एक बार दुबारे से foul करने का chance मिलेगा तीसरी बार में failure होगा यानि कि आप सिर्फ दो बार foul कर सकते हैं इसी बार में आप disqualified है यानि कि आपको या तो penalty बनने पड़ेगी या तो आप हार चुके हैं तो चलिए एक बार दुबारे से try करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से काम करता है यहां से आपको finger को पकड़ने और इस तरीके से hit करना है जैसे कि आप देख रहे है 843 is the highest score अब जैसे कि आप देख पा रहे हैं 843 score है यह player 1 ने मनाया है जो इसका basic तरीका है तो यही है कि आपने player 1 ने 843 बनाया 843 is the highest score उसको जो player 2 की chance आएगी तो उसको इस तरीके से hit करना है कि 843 की जगा 844 या उससे जादा है जिसका जादा score है वो winner अब इस game को और भी जादा interesting मनाने के लिए win magic एक नया तरीका लाया कुछ नई चीज़े add की है कुछ नई rules डाले है जिसके वज़ा से game और दादा interesting हो जाती है इस game में हमें मिलते हैं कुछ penalty cards ओके चलिए तो देखते हैं कि इस game को हम किस तरीके से खेल सकते हैं इस game को खेलने के लिए हमें एक यह mission card उठाना होगा और हमें mission मिला है player closes to 500 wins that means कि हमें इस तरीके से score करना है कि हमारा जो score है वो 500 यह उसके आसपास रहे ओके देखते हैं कि क्या मैं यह mission complete कर पाता हूँ और अगर मैं नहीं कर पाता तो इसके बदले में मुझे क्या penalty बननी पड़ेगी तो finally score हुआ है 751 और इस आपसे हमारा mission हुआ है बहुत ही बुरे तरीके से fail तो देख लेते हैं कि mission को fail करने पर हमें क्या penalty बननी पड़ेगी मैं कोई भी एक random card उठा लेता हूँ जैसे कि मैं उठा लेता हूँ यह वाला card okay तो मुझे penalty मिली है sing a song for 10 seconds यह एक ऐसी penalty है जो कि मैं बिल्कुल पूरा नहीं करने वाला क्योंकि अगर मैं यह पूरा कर हुआ तो शायद ही आप मेरी आगे की वीडियो भी देखेंगे तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि हमें किस तरीके की penalty card इस पर मिलते हैं जैसे कि आप यह पेनल्टी देख पा रहे हैं कुछ अलग अलग तरीकी पैनल्टीज है 10 push-up, dance for 10 seconds, 10 sit-ups, stand up and turn around, show an animal with your body, 10 push-ups मतलब कि कुछ ऐसी penalty है जो repeat करकर के देखी हैं बहुत इंट्रसिंग penalty भी है आप इसे अपनी family के साथ भी खेल सकते हैं हमें इसके साथ कुछ mission cards दिये गए हैं, अगर आप देख पाने हों तो different different missions हैं, किसी में हमें 600 बनाना है, किसी में हमें 300 point बनाने है, या तो फिर हमें highest score बनाना है, जो भी highest score बनाएगा, वो इस game का winner हो तो moral of the story है, कि ये game बहुत ही interesting है, आपको बहुत जादा मज़ा आएगा इस game को केलने में, और अगर आप game का prize देगे तो इस game का prize है 2499, एक ऐसी game है, जब आप इसे अपनी family में, अपने family members के दाप केलेंगे, तो आपको बहुत मज़ा आने वाला है, किसी को push-ups करने पड़ जाएगा, किसी को गाना गाना पड़ेगा, otherwise अगर आप चाहें, तो आप अपनी customized penalties भी रख सकते हैं, आप अपने customized cards बना कर रख सकते हैं, उस से game और जादा interesting हो जाएगी, और आप penalties इस तरीके से रखिए, जो कि आपके family members के लिए बहुत enjoyable हो, आप सब लोग इकटे मिलके enjoy कर पाए, आप चाहें, तो अपने accordingly कुछ भी missions decide कर सकते हैं, और उसके DIY cards बना कर इस game में add कर सकते हैं, तो चलिए इस video का हम यहीं खतम करते हैं, actually में इस game को लाने का motive यही था, यह है एक different family game, मतलब बाकी games से बिलकुल अलग, जो इस time पे trend में है, और एक बिलकुल new concept है, I hope आपको यह video पसंद आई होगी, मेरा नाम है हितेश और आप देख रहे है toys group, अगर आप trending toys के बारे में और जादा जानना चाहते हैं, तो आप मुझे direct message भी कर सकते हैं, मैं अपने facebook का link नीचे description में भी दे रहा हूँ, और साथी साथ में आपको instagram का भी link दे रहा हूँ, हम ऐ ऐसी trending toys की unboxing करते रहते हैं, अगर आपको हमारी video पसंद आई हो, तो video पे like कर देना, अगर आपको हमारे channel पसंद आई हो, तो please हमारे channel को subscribe कर देना, मिलते हैं next video में एक नए toy के साथ, तब तक के लिए take care, goodbye and stay tuned